नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ हर्षिता तोमर। आइए नजर डालते हैं मुख्य खबरों की ओर। पीएम मोदी की 12 करोड़ की कार का भूत उनका पीछा नहीं छोड़ रहा है। सोशल मीडिया से लेकर हर विपक्षी नेता की जुबान पर पीएम मोदी की मर्सिडीज कार है। पहले दुनिया का सबसे महँगा प्लेन और अब सबसे महँगी कार की सवारी को लेकर पीएम मोदी इस वक्त हर किसी के निशाने पर हैं। लोग कह रहे हैं कि अपने आप को फ़कीर बताने वाले पीएम मोदी दुनिया के सबसे महँगे शौक करते हैं और खुद को फ़कीर बताते हैं। वहीं महाराष्ट्र में शिवसेना के संजय राउत ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अब खुद को फ़कीर नहीं कहना चाहिए, क्योंकि उनके काफिले में 12 करोड़ रुपए की कार भी शामिल है। शिवसेना सांसद संजय राउत ने रविवार को मुखपत्र सामना में अपने साप्ताहिक कॉलम रोक ठोक में एक बार फिर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अब खुद को फ़कीर नहीं करना चाहिए, क्योंकि उनके काफिले में 12 करोड़ रुपए की कार शामिल है। राउत ने कहा कि 28 दिसंबर को मीडिया ने प्रधानमंत्री मोदी के लिए 12 करोड़ रुपए की कार की तस्वीरों की सूचना दी थी। एक व्यक्ति जो खुद को फ़कीर प्रधान सेवक कहता है, वो विदेश में बनी कार का इस्तेमाल करता है। राज्यसभा सदस्य ने कहा कि प्रधानमंत्री की सुरक्षा और आराम महत्वपूर्ण है, लेकिन अब से प्रधान सेवक को यह नहीं दोहराना चाहिए कि वह एक फ़कीर है। बता दें कि पीएम मोदी के शौक बड़े महँगे हैं। उन्हें ब्लैक पट्टी वाली घड़ियां बेहद पसंद हैं। इसकी कीमत करीब एक से डेढ़ लाख के बीच में है। पीएम मोदी मोंट ब्लैंक के पेन इस्तेमाल करते हैं, जिसकी कीमत एक लाख तीस हज़ार रुपये के करीब होती है। पीएम मोदी का लाखों का चश्मा यानी सन ग्लासेस पहनते हैं। अक्सर पीएम मोदी को फोटो लेते हुए देखा जाता है। उन्हें तस्वीर लेने का बेहद शौक है। उन्हें कई बार सेल्फी लेते हुए भी देखा गया है। पीएम मोदी सबसे महँगे वाले आईफोन का इस्तेमाल करते हैं, यानी साथ ही खुद को टेक्नोलॉजी की रेस में आगे रखते हैं। पीएम मोदी जिस प्लेन का इस्तेमाल करते हैं वो बहुत ही हाईटेक है, जो दुनिया के सबसे महँगे प्लेन में शामिल है। इसके अलावा पीएम मोदी दुनिया की सबसे महँगी कारों की सवारी करते हैं। उनके खान पान में शामिल चीज़ें भी बहुत हेल्दी होती हैं और महँगी होती हैं। यानी यह कहा जा सकता है कि पीएम के शौक किसी बड़े से बड़े रईस को मात दे दें। इस अंक में फिलहाल इतना ही। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी। तमाम ताज़ा खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। मेरी आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि कोई खबर छूट न पाए।